सर्व वेद यज्ञ क्रिया करण कृत्वा ऋग यजुर आशीर्वचनम बहु ऋषिमतं समनुज्ञातं भवद्भिः पुण्यं पुण्याहं वाचिषि। सर्वेषां ब्राह्मण मनः समाहित प्रसिदन्तु भवन्तु। ये व्रत करना है।
इस बार nagpanchami का पर्व बड़े ही दुर्लभ संयोग के साथ आ रहा है। इस दिन यदि आम श्रद्धालु पूजा अर्चना करता है तो उसे काल सर्प दोष से ही मुक्ति नहीं मिलती है, बल्कि उसके कई जो बाधाएं, काम में जो रुकावट आती है वो भी दूर हो जाती है। हमारे साथ पंडित अमर डिब्बावाला है, जो कि आम श्रद्धालुओं को बताएंगे nagpanchami पर किस प्रकार की पूजा होना चाहिए, किस प्रकार से काल सर्प दोष का निवारण हो सकता है और श्रद्धालुओं को इस दुर्लभ संयोग में किस प्रकार से लाभ मिल सकता है। पंडित जी, जो nagpanchami का पर्व इस बार आ रहा है, किस प्रकार का दुर्लभ संयोग बन रहा है?
देखिए, मुख्य बात यह है कि इस बार का जो nagpanchami पर्व काल है, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी nagpanchami के नाम से जानी जाती है। shiv योग में इस बार की nagpanchami आ रही है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन नाग देवता की पूजन करनी चाहिए। जन्मकालिक पत्रिका के जो दोष होते हैं, जिसमें सर्प श्रापित दोष है, काल सर्प दोष है, या इस प्रकार का कोई आर्थिक काल सर्प दोष होता है, उसकी निवृत्ति के लिए इस दिन पूजन की मान्यता है। ऐसा कहा जाता है धर्मशास्त्र मान्यता में कि जो लोग तीर्थ पर नहीं आ सकते हैं, जो लोग मंदिर में नहीं जा सकते हैं, वे अपने घर पर दीवार पर एक सफ़ेद कागज़ पर नाग देवता का चित्र बनाएं और चित्र के माध्यम से नाग देवता की पूजन करें। दूसरी मान्यता के यह आती है कि जहाँ पे शुद्ध मिट्टी हो, बगीचे की मिट्टी हो, तीर्थ की मिट्टी हो, उस मिट्टी से नाग की मूर्ति बना दें, पंचोपचार पूजन करें, षोडशोपचार पूजन करें। और इस पूजन को करने से ऐसा माना जाता है कि सर्प श्रापित दोष की निवृत्ति होती है, काल सर्प दोष की शांति होती है, रुके कार्य में गति आती है, बाधाओं का निराकरण होता है, संतान के कार्य में उपलब्धि होती है, जिनको संतान की प्राप्ति नहीं हो पाती उनको संतान प्राप्त होती है।
इसके अलावा पंडित जी, एक ये भी मान्यता है कि जो नाग देवता है उनको दूध पिलाने से भी जो है काल सर्प दोष और भगवान shiv प्रसन्न होते हैं। चूँकि अभी वर्तमान समय में नाग देवता तो मिलते नहीं है, तो वो श्रद्धालु क्या करे, उसका कोई वैकल्पिक व्यवस्था है या नाग देवता को दूध ही नहीं पिलाना चाहिए?
नहीं, आप देखो, नाग देवता को दूध पिलाने की मान्यता वैदिक है। ऐसा माना जाता है कि गाय के दूध से नाग देवता का अभिषेक करना चाहिए या गाय के दूध का नैवेद्य नाग देवता को लगाना चाहिए। यदि कोई सपेरा नाग देवता का जोड़ा लेकर के नहीं आ पा रहा है तो shiv मंदिर में स्थापित नाग देवता जो है या नाग नागिन के जो जोड़े हैं वहाँ पर भी जाकर के नाग देवता की पूजन की जा सकती है।
पंडित जी, काल सर्पदोष जब हो जाता है तो ऐसी भक्तों के बीच ऐसी किंवदंती है कि उनके सारे रुके जो कार्य है वो रुक जाते हैं, पहली बार में कोई सफलता नहीं मिल पाती है। तो इस बार पूजन अर्चन का क्या संयोग है जो श्रद्धालुओं को जिसका लाभ मिल सकता?
बहुत सुंदर प्रश्न है ये, क्योंकि आमतौर पर लोग जानते हैं कि काल सर्प की शांति एक बार करा देने से सर्प विधान हो जाना है, लेकिन मान्यता यह कहा जाती है कि प्रतिवर्ष प्रतिवर्ष नाग देवता का पूजन करना चाहिए और काल सर्प की विधिवत शांति करने के लिए सर्प सूक्त संस्कार, मनसा देवी नाग स्तोत्र का पाठ, नाग स्तोत्र का पाठ या तक्षक का नाम या 12 नागों के नाम के द्वारा भी नाग देवता को प्रसन्न किया जा सकता है। ऐसा कहा जाता है कि जन्मकालिक पत्रिक में जैसे कुलिक नाम का काल सर्प दोष है, वासुकी नाम का काल सर्प दोष है, शेषाय नाम का काल सर्प दोष है, तक्षक नाम का काल सर्प दोष है, अनंत नाम का काल सर्प दोष है, कर्कोटक नाम का काल सर्प दोष है, कालिया नाम का काल सर्प दोष है। इस प्रकार के जितने भी 12 प्रकार के काल सर्प दोष होते हैं, उन दोषों की निवृत्ति के लिए इनके नामों की एक एक माला भी कर लेंगे तो कार्य में प्रगति होगी।
ओम नमः शिवाय का जाप करते
बिल्कुल, shiv योग में चूंकि nagpanchami है इसलिए ओम नमः शिवाय का तो जाप या संपुटित क्रम से भी आप कर सकते हैं।
क्या फल की प्राप्ति होगी?
कार्य में प्रगति होगी, बाधाएं निवृत्त होगी, मानसिक शांति होगी, स्वस्थ शरीर होगा।
ये थे पंडित अमर डिब्बावाला, जिन्होंने बताया कि इस बार nagpanchami का दुर्लभ संयोग है और जो श्रद्धालु मंदिर नहीं जा सकते हैं, जिन श्रद्धालुओं को नाग देवता के पूजन का मंदिर में फल प्राप्त नहीं हो रहा है, वे अपने घर पर रहकर भी पूजा कर सकते हैं, अर्चना कर सकते हैं और नाग देवता के माध्यम से भगवान shiv को भी प्रसन्न कर सकते हैं। Vikram Singh Jat, ABP news, Ujjain.